आज हमारा टॉपिक रहने वाला है क्लास नाइंद की फिजिक्स का फ़र शेप्टर मोशन मोशन इस चेंज इन दा पूजिशन में चेंज होना इसका मैं ऐसे भी डिस्क्राइब कर सकता है किसी कि इसक को बहुते है निसको मैं से देख सकता है जैसे अगर displacement may be zero but distance may not zero तो displacement zero हो सकती है अगर हम पहले a से b जाएंगे दिन b2 याएंगे तो यहांपर displacement कितनी हो जाए कि zero but distance तो हमेशा होगी अगर हम यहां से यहां भी चले कि तो four होगी और वापस भी आ रहे हैं तो फिर कितनी हो जाए कि four plus eight उसके uniform motion and non uniform motion uniform motion क्या होता है जब equal distance में हम equal time interval पर travel करते हैं जैसे पहले अगर apen is time protocol करते हैं जैसे पहले अगर किलो मेंटर इस फिर हमम्हेर मेरे यह निए में एक टाइम तो यह भागया कि सको बोलता है फूरल जया कि समय हो जाये है का नान एअवरिज back crime थेसका बोलता है Lessonht- MIDI पूरिएन कसल काव तचाइम इसी अपन न करते है और श्यूंग सब्सक्र कर तो इसक बोलता है अगर किसी के object के हम motion के rate के बारे हम बताएंगे तो वो जादा अच्छा होगा जब उसके हम क्या बताएंगे direction में बताएंगे तो velocity में क्या बताते हैं direction बताते हैं यह एक vector quantity भी है if we specify it's the direction of the motion along the speed यह नहीं speed के sound के direction में बता रहा है it specify both aspect average speed के हो जाएगी initial velocity plus final velocity upon 2 उसके में rate of change of velocity के हम क्या बोलता है acceleration it means if object move in a straight line अगर एक object street line में move कर रहा है तो जो velocity होगी वो constant रहेगी change in the velocity of the object in time interval is 0 non-uniform motion भी रहेगा acceleration के हो जाते है change in velocity upon time तो change in velocity के हो जाएगी final velocity minus initial velocity upon time यह मीटर में है और second inverse तो यह वोई लिखा रखा है उसके आद acceleration positive होगा जब एक हो positive होगा जब एक हो positive होगा जब velocity के direction में होगा opposite direction में होगा तो minus होगा uniform acceleration के हो जाएगा if velocity increase or decrease अगर वेलोसिटी कभी कम और जादा होगी by equal amount in equal interval यहाँ पर not equal जैसे उपर से नीचे चीज़ गर रही है तो वो same amount में आएगी ऐसा नीकी पहरे बहुत तेज फिर हलकी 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 लिगे non uniform में क्या होगी garden road कभी हो तेज चलेगी कभी हो हलकी चलेगी तो यह था हमारा topic class 9 का first topic जो chapter है motion NCRT में उसके notes है